वीडियो देखने से पहले दक्षिना के तौर पे चैनलों का भी सब्सक्राइब कर दीजे लेटिस क्रिकेट और फूटबॉल न्यूज के लिए साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि आपका दक्षिना ओस्ट ना हो तो मैं हमीर और आपका मातिन क्रिकपर में बहुत बहुत स्वागत है तो दोस्तों मैं आगए आई सल फाइप से जुड़े एकन है वीडियो लेकर इसमने बाज़ हम बात करेंगे नासिनाडेड एपसी और निको विलेज तक जरू देखते रही है तो सबसे पहले मैं आपको क्लियार करके बता देता हूं कि मैं इस वीडियो को बनाना नहीं चा रहा था क्योंकि दोस्तों एक तरह का क्लिक बेट हो जाएगा लेकिन आप लोगों के भारी डिमांड और बार बार मुझे आप लोग पूछ रहे हैं और इंटरनेट में भी बहुत तरह ऐसा कॉंट्रफर्सी फैला हुआ है कि निको विलेज वापस आ जाएगा नासिनाडेड एपसी में तो दोस्तों चले मैं आपको एकदम क्लिया करके बता दूँगा कि निको विलेज का आने का चांस कितना है नासिनाडेड एपसी में आई इसल 5 के बाकी सीजन के लिए तो दोस्तों बात शुरू हा जब ओखरा इंजरी हो गया तो दोस्तों उनके रिप्लेस्मेंट में सभी नासिनाडेड एपसी के फैन ने सोचा कि निको विलेज को वापस बुला लेगा नासिनाडेड एपसी के कोमेडी तो दोस्तों ऐसा क्यों में डीजन था कि निको विल में बापास आजाएगा निको विलेज चली दोस्तों इस बार में मैं आपको मेरा जो पर्सनल ओपिनियोन है और मैंने जो रिशार्च क्या है उसके बार में आपको क्लियर करके बता देता हूं तो अभी तक मैंने जितना भी रिशार्च और जितना भी समझा है इस चीज को न खेल रहा है पूरा टीम सही ट्राक और सही रिदम से चल रहा है इसलिए हेड कोच ज्यादा एक्सप्रिमेंट नहीं करना चाहेगा और दोस्तों रही बात ओखरा की इंजरी तो उनका इंजरी ठीक होने में टाइम तो लगेगा लेकिन टीम मेनेजरन उनके रिप्लस्मेंट के उपर तो दोस्तों मुझे लगता है कि निको भी विलेज के वापास ना आने का चांच सबसे ज़्यादा यहाँ पर 90 पर से ना नेका चांच से और 10 अने का चांच से क्योंकि दोस्तो जॉन इब्रहेम के साथ निको विलेज का अभी भी कॉंटेक्स चल रहा है यानि कि इन दोनों के बहुत अच्छा एक रिलेशन हमें देखने को मिल रहा है और हमेरे सामने आ रहा है तो दोस्तो आप आप लोग पूरी तरह से जो चीज है और समझ चुके होंगे कि किस तरह से क्या चल रहा है इस मैटर्छ से जुरे और आप जादा इस कोंट्रोफर्सी में ना पढ़ें जादा इसके बार में ना सोचें तो बैतर रहेगा और बाइचंस अगर इस matter से जुरे कुछ भी news निकल के आता है confirm news तो ही मैं आपको inform करूँगा आपको टेंसल लेने की जरूरत नहीं है it's my responsibility तो बस इतना ही कहना था इस matter से जुरे मुझे आप लोगों को और बहुत बहुत सुग रिया इस matter को पूरी तरह से देखने के लिए सून ले के लिए और आपको अगर लगे कि इसको share करना चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से share कर जी ताकि उनको भी झाहिए झाहिए घ